इरान और उसके प्रोक्सी संगठन इसराइल को चारो तरफ से दहला रहे हैं। करीब 10 लोग घायल हुए थे और एक इसराइली की मौत हो गई थी। और हानिया की मौत में कथित तौर पर इसराइल का हाथ होने के चलते इरान इस ताक में है कि इसराइल पर कब वो एक भीशन हमला कर सके जिससे उसे अधिक से अधिक नुकसान हो। और इसी कड़ी में IRGC के कमांडर चीफ मेजर जनरल हुसेन सलामी ने इसराइल को जल्द ही बदले की चेतावनी दी है। और उसके ठीक एक दिन बाद तेल अविव के रामला शहर में एक बड़ा हमला हुआ है। धरसल यहां एक सड़क किनारे पारकिंग में खड़ी एक कार में ब्लास्ट हो गया ज जिसमें चार इसराइलियों की मौत हो गई जबकी आठ से ज्यादा लोग घायल हुए है। पुलिस अब इस पूरे मामले की जाच कर रही है कि आखिर इस धमाके के पीछे किसका हाथ है। वही धमाके को लेकर इसराइल की एमर्जेंसी मेडिकल सर्विस के मेगन डेविड आ इबर हुड में रहने वाले लोगों पर शक जता रही है क्योंकि रामला टैल अविव के पूर मेस्थित है और यहां मिली जुली आबादी रहती है। यहां यहूदियों के साथ अरब समुदाय के लोग भी रहते हैं। लेकिन इस सब के बीच इसराइल की मुश्किले कम नह ही हो रही है। वो इसलिए क्योंकि हाल ही में खबर आई थी कि एरान एक नई बेलिस्टिक मिसाइल का परिक्षन कर रहा है जिसकी रेंज साथ सो किलो मीटर तक है और वो इसका इस्तेमाल इसराइल पर इसमाईल हानिया की मौत का बदला लेने के लिए कर सकता है। फिर से इसराइल को ललका रहा है। उन्होंने कहा कि इसराइल जल्द ही एरान के बदले का स्वाज जरूर चखेगा। सलामी ने अपने बयान में कहा कि आज हम गाजा के लोगों का प्रतिरोध देखते हैं। सलामी ने अपने इसी बयान में आगे कहा कि हम इसका अनुसरन करेंगे और सभी दुश्मनों को सजा देंगे और बदला लेंगे। अनुसरन करते हुए और दुश्मनों को सजा देते हुए और पिछले 45 दिनों में हमने जो हकीकत देखी है उसका बदला लेंगे। आपको बता दे कि मेजर जनरल सलामी के इस बयान से साफ हो गया है कि इरान जल्द ही कुछ बड़ा करने वाला है और वो किसी भी सूरत में इसराइल के लिए अच्छा नहीं हो सकता क्योंकि आई आर जी सी के टॉप कमांडर का इस तरह का बयान बिलकुल भी उधाल के में नहीं लिया जा सकता क्योंकि इस बया है